बांगला देश की जो हिस्टोरिकल जीत हुई है विस बात के बहुत बड़ा सबूत है कि बांगला देश पाकिस्तान से कितना ज्यादा आगे निकल चुका है यह वही बांगला देश है जिसे पाकिस्तान 1971 से पहले और उससे भी पहले बहुत दिन तक इन लोगों के उपर बंढ़ाया है क्योंकि यहां के लोग थोड़े से कम संदर और इनको बांगला आती थी पाकिस्तानी चाहते थे कि पुरे उनके देश में सिर्फ उर्दू ही बोल प्राइब देश के बांगला देश के लोग कम संदर बंगला आती थी इस वजह से इस देश का नाम बंगला देश पड़ा लेकिन पाकिस्तान के लोग चाहते थे कि हमारे पूरे राज में सिर्फ उर्दू ही बोली जाए क्योंकि बंगला देशी को बंगला आती थी उर्दू नहीं नहीं आती थी और वहां के लोग कम सुंदर हुआ करते थे सामले होते थे लेकिन पाकिस्तान उन्हें इसलिए पसंद नहीं करता था क्योंकि वहां के लोग कम सुंदर थे लेकिन आपको एक छोटा से वीडियो यह हैं पाकिस्तान की कैप्टेन मिस्टर बाबर आजम इनके जो रिकार्ड हैं वो छोड़े खिलाव उनके छोड़े टीम के खिलाव ज्याद अच्छे हैं पर बड़ी देन्स के खिलाव यह कभी चल नहीं पाते इस टेस्ट मैच में भी इनका कुछ खास रिकार्ड नहीं रहा यह पाश दिन के टेस्ट मैच में यह मैक्सिमम जीरो पर ही आउट होते हैं यह एक ऐसे कैप्टेन इनको सबसे ज़्यादर क्रिटिसाइज किया गया खुद पाकिस्तानियों के द्वारा और उनकी मीडिया के द लेगा तो इनका जो मैच है वह काफी अच्छा नहीं है बहुत बुरा चल रहा है इनका टाइम बाबार आजम जो की बहुत बड़ा जाना माना नाम रहे हैं पाकिस्तानी प्लेयर के हिसाब से लेकिन उनका करियर कुछ खास नहीं रहा है जो कि इतना इनको एक्स्पीरेंस ह गरा के खिलाब जाद अच्छा है पर यह टीम इंडिया के खिलावी कुछ खास नहीं चले और भी जो बड़े टीम से अस्ट्रेलिया इंग्लेड या फिर न्यूजिलैंड इनके खिलावी बाबार आजम कोई अच्छा रिकार्ड नहीं है जिससे यह सच में खुद को किंग साबित कर पाएं अभी तक ऐसा कोई भी मैश नहीं रहा जो बाबार आजम अकेले के दम पर जिताए हों जैसे कि विराड कोली रोई शर्मा वगर जिताते हैं फिर जस्पर दूमरा वर्ड कप 2024 में जब पाकिस्तान अमेरिका से बीड़ा था तो पाकिस्तान का ऐसा हाल अच्छी डिफेंड करी बहुत अच्छा तवड़ी लड़ा ही तो टीम्स के बीच लेकिन एट लिस्ट यूएसे नहीं बाजी बारी और पाकिस्तान को मूं की खानी पड़ी पाकिस्तान के बाल वाइट पर वाइट दे रहे थे और बाबा राजम कुछ नहीं कर पा रहे थ इसका भी जोड़ा सा वीडियो में आपको ज़रूर दिखांगे यह कोई पहला मैश नहीं है जावर पाकिस्तान किसी छोड़ी टीम से हारी हो यह से बहुत सा रिकार्ट्स बने हुए लेकिन अभी में बस इतना ज्यादा वीडियो अवैल नहीं है पर इतना ठीक है आपको पाकिस्तान जो है जैसा अपना कारनामा कर रहा है दिन पर दिन अपने प्लेयर्स को लेकर इनके प्लेयर्स इन यह अपने प्लेयर्स को डमस्टिक में नहीं लाते हैं फिर उस हिसाब से नहीं सेलेकर तो पाकिस्तान का यह हाल दिन पर दिन होता जा रहा है इनके प्लेयर्स बहुत साय सोचल मेडियाज में वायल होते रहता हैं जैसे हरीस रौ फेरीस रौ उसलामि क्टरता दिन पर दिन बढ़ती जारी है दूसरे दर्म को और पुछता भी नहीं वहां पर यह पाकिस्तानी प्लेज दूसरे को इसलामिक बनानी में तुले हुए होते हैं लेकिन ऐसा ही आज कल देखा जाए बंगलादेश में जिस तरीके से तक्ता पॉलट हुआ से खसीना का क्या बंगलादेश भी दूसरा पाकिस्तन बन जागा एक हिंदोस्तान के लिए इसे हमने ही अस्तित्र में लाया हमने ही उसे असली जोगा दिखाई एक स्वतंतर देश द पीछे का बहुत बड़ा रिजन है तो क्या पंगलादेश भी जिने हमने ही बनाया क्या वह हमारे खिलाफ हो जाएंगे वहां की हिंदों के साथ क्या हो रहा है कितनी मंद्रे तोड़ी गए कितनी मस्चिदे तोड़ी गई एवें मुस्लिम तो मुस्लिम के भी सगे नहीं है वो लोग एक दूसरे का ही क्यों ऐसा कर रहे हैं और हमारे पीछे क्यों हादो करके पड़े हैं जो कि हम ही ने उनको बुर्ण बनाया है तो इसलिए बहुत बड़े अगंभीर का विश्विश्य कल की मैस्च की एरो काफी लोग रहे हैं जिसमें से शाकी वाल हसन कभी उनका पाकिस्तान। परिंजे में जिती थी आसे टीम आज चल पाकिस्तान का हाल दिन पर दिन होना है जो कि वहाँ के ही ही लोग है और कोई नहीं Sudden दुनिया में में जोकर बछे कि मीडिया वाले उसका मजाग बनाने से ठकते और नहीं रुकते हैं कारी तो बहुत आम बात हो गई लेकिन जिस तरीके से बंगला देश ने उन्हें हडाया पूरा का पूरा मैच पूरा वन साइड़ था यह नो इतना अच्छा उनका इनिंग रहा इतने ज्यादा रन बने फास्ट पिच्छ थी जो कि पाकिस्तान में कोई स्पिनर्स नहीं थे कोई पेसर नहीं थे लेकिन इस चीज़ का फाइदा बंगला देशी ने अच्छा खासा उठाया है और उनको उन्होंने तो बाबाराजम को जीरो पर जीरो यह आउट करना था नहीं थोड़ा सा चले और अपने पाकिस्तान की नाक कटाने से बचाए ल बाबाराजम कोई अपया कोई यह बदा फंस की को नोई आझाल को कि काई ठाट नहीं है कि बड़ए लूंगे बड़े प्लियर्स की निशानी है कि जब मुश्किले पिछे जो मुश्किल कंडिशन में हमारी टीम उनके लीडर्टे रहना ही बड़े प्लियर्स की निशानी है इनके परस्जल लाइफ में और इनके प्रोफेशनल लाइफ में इनकी मीडिया के बहुत बटा हाथ रहा है इनकी मीडिया वल्त उनको परस्टनल ही बहुत जबहाँ आटेक करते हैं जो कि mental जिसकी भी इंसान को अंदर से कमज़ोर कर देगा जिसका करन बहुत बड़ा खुद पाकिस्तानी है खेर आपको वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट और लाइक करके बताएं आप लोग की कमेंट बिलकुल नहीं आते हैं मेरे वीडियो पर नहीं कोई लाइक आता है तो इसलिए गुजारिश है कि प्लीज करें वीडियो ब हाली में चैनल मैंने खुला है तो सपोर्ट की जरूर आवशकता है तो आप लोग की वैसे सपोर्ट ने जे सिर्व एक लाइक की काफ किया थे हैं